अलो विल्कम फ्रेंद्स, Microsoft SQL Server सिजने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ पर आज की वडियो Microsoft SQL Server की है और आज के इस वडियो में हम अपडेट करना सीखेंगे यानि अपडेट कोईरी का यूज अपडेट कोईरी का यूज मैंने आपको से कहा था यहां पर भी अपडेट कोईरी का यूज कर सकते हैं कैसे यूज करेंगा यह देखते हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब आज यह अपने डेटबीस का नाम दे देता हूं धिकलाश 10 यह लेख दीया और और ऑप्रक्रेश कर दिया तो यहाँ नीचे cluster नाम का database आपको दिखाई पड़ेगा, यह दिख़िए, cluster नाम का database आपको डबल क्लिक कीजिए, यहाँ पर आपको table दिखाई पड़ेगा, यह table पर जाके right click कर दिजे, और फिर यहाँ से table पर चले जाएगे, जैसे ही आप table पर जाएंगे, तो यहाँ पर columns दिखाई पड़ेंगे आपको सबसे पहले column में आपको करना क्या है सबसे पहले column में यहाँ पर दे दूँगा मैं roll number तो student का जो भी roll number है वो पहले column में आ जाएगा यहाँ पर मैंने कर दिया roll number ठीक है और इसका data name and carry रख देता हूँ यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर student का name आएगा तो यहाँ पर कर देता हूँ student पर अंडर्स्कोर name तो इस तरह किसे student name दे दिया हम ने यह दूनोंवी चीज़े हम दे चुके है अब student की age की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर student का age दे देते हैं ए धिर ठीक है और इसे रख लेता है ant за data type mה रख लिया और यह allowed आवी के लिए से पर इतना समझे है यह हमने कर दिया और इसको अब क्लोज कर देता हूं यहां से यस कर देता हं इसको सेम करना है तो इसे मैं एक database का नाम दे देता हूँ like मैं दे देता हूँ name इस database को मैंने नाम दे दिया name तो अब जैसे इस table पर हम click करेंगे तो यहाँ पर name नाम का database हमें display होगा यह देख सकते हैं यह database आ चुटा है अगर आपका database नहीं आता है तो इस table पर जाकर right click कीजिए फिर refresh कर ठीक है निम में डाल देता हूँ ram और फिर यहाँ पर age में डाल देता हूँ 20 जो भी student है वो less than 25 age के होगे ठीक है यहाँ पर 2 कर देता हूँ और यहाँ पर सरिता कर देता हूँ दूसरा नाम और यहाँ इनकी age कर देता हूँ 23 यहाँ पर 3 कर देता हूँ और यहाँ पर कर दे कर देता हूं सूहानीники को यहां पर कर देता हूं 107-गं यहां पर कर देता हूं इसको आप लिखाई करेगा अचारा है तो यहां लाई है हमें उपडेट का यूजS करेंगे तो यहां पर कोरी करेंगे तो यहां परको छाहिए और यहां से सेललेक्ट कर रहे है तो उस डेटाबेस का आपको नाम देना है तो यहाँ पर देख सकते हैं वो डेटाबेस है नेम नाम से तो यहां पर आपको सिर्फ नेम लिखना है तरमिने such हो रहा है जो हमने record enter किये थे वो record इसमें आ रहे है ठीक है, print होकर अब हमको क्या करना है, enter press करना है और यहाँ पर update करना है record को क्योंकि हमने क्या गलती किया है अवनी में age होना चाहिए maximum 25, लेकिन यहाँ पर हो गया है 27 ठीक है, तो अवनी के age को update करना है, तो यहाँ पर update लिखना है, और हम किसको update करना चाहते हैं, तो वो age को update करेंगे, तो यह age लिख दिया हमने, age लिखने के बाद क्या करना है enter press कर दीजे, नीचे आ जाइए अब हम age को ही set करेंगे, तो यh set keyword का यूज करेंगे, और यहाँ लिखेंगे एज क्या लिखना है तो जैसे लिखा एज तो यह आमने एज लिख दिया ठीक है यहां पर एज का एक capital होगा अधरवाइस रिजर्ट नहीं आएगा तो यह हो गया तो यहां पर एज लिख दिया हमने अब एज में क्या करना है एस इस इस इक्वल टू हमें कर देना है है यहहां पर 23 फिक है हमनी का एस 23 होना चाहिए जब कि हो कितना गया है 27 छी अब यहां पर हगता हूं लिख दिया अब यहां पर नेम क्या होगा उस जो स्टूडेंट zinc नाम क्या होगा तो यहाँ पर लिखता हूँ student underscore name तो यहाँ पर name दे देना है तो यहाँ पर देख सकते है capital में है तो यहाँ name capital में लिखेंगे N-A-M-E, N capital लएगा यह हो गया, is equal to अब नाम क्या है अवनी है, तो single added course में लिख दीजे, अवनी, यह हो गया अब इसको close कर दीजे single added course जो open किया था इसको close भी कर देना है अब एक बार इसको यहाँ से control F5 कर देंगे, तो यह देखिए, यह command जो है successfully complete हो चुका है, अब हम इसको execute कर वाते हैं, तो जैसे ही हम execute कर वाएंगे, यहाँ पर यह देख सकते हैं, अवनी का age, यहाँ पर invalid object age दे रहा है, देखते हैं, state one, table का नाम हमने name दिया था, तो यह है, तो यह name दे दिया हमने, अब यहाँ से इसको execute कर वाते हैं, और अब यहाँ से इसको execute कर वाते हैं, तो यहाँ पर सकते हैं अभी ऑवनी का एज कितना दिखा रहा है तो अब फिर यहां से एक्सीक्यूट करते हैं तो आप देखिए ऑवनी की एज हो गई है 23 कि ऑवनी age 23 हो चुकी है I hope कि यह बार समझ में आ रही होगी अब माल लिजे किसी और भी student का आपको age update करना हो तो ऐसे ही आप update कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं है किसी का भी age आपको update करना हो ओके तो I hope कि यह video आपको समझ में आई होगी और जैसे माल लिजे कि अवनी के change करना है और age change करना है ठीक है क्या देना है वो 18 दे दिया मैंने और यहां पर राम दे दिया तक कि यहां पर नाम भी आए तो यहां पर इसको execute करवाता हूं अब दिखिए यह एक्सेक्यूट जैसे करवाया तो यहां पर राम किए जब कितना दिखा रहा है 20 दिखा रहा है जबकि हमने किया था 18 तो एक बार और इसको यहां से control F5 कर दीजे और फिर यहां से execute कर वाईएगा तो आप देखिए राम की जो है 18 आ चुकी है तो इस तरीके से आप अपडेट भी कर सकते हैं आई होग की बात समझ में आई होगी अपडेट क्या रिका यूज अगर विडियो पसंद आखिशे शेयर करें थैंक यू पर वाचिक इस विडियो कि अवर वाईएगा पसकते हैं पसकते हैं यूज आटता हैं आप और यूज़ विडियो